हलो बच्च लोग आज से मैं एक निया सीरीज स्टार्ट कर रहा हूँ जिसका नाम है स्टार्ट को चलाना कैसे है उसकी सारी चीजे बताऊंगा क्या आप कर सकते हैं तो आज का जो हमारा टुटोरियल है वो बेसिकली बेसिक्स के बारे में है यानि हम लोग आज कैलकुलेटर का इंटोड़क्शन देख रहे हैं बेसिक देख रहे हैं सबसे पहले बात करो कैलकुलेटर को ओन करने के लिए आप यह बटन दबाते हो तो कैलकुलेटर आपका ओन हो जाता और जैसी ओन होगा यहां पर एक बिलिंक करने लएगा जिसको हम लोग जलबुद जलबुद कहते हैं यह जलबुद जलबुद करने लएगा यह हम लोग पूरे सीरीज में इसको जलबुद बटन जलबुद बटन बात करेंगे हैं तो यह जो है आपका जलबुद करने लगा आपके स्क्रीन पर मतलब आपका कैलकुलेटर ओन हो अब calculator on होने के जस्ट बगल में एक mod एक बटन है जिसको बोलते है mod setup बटन को लिखा हुआ mod setup इसको जब आप click करते हो तो इसमें total 8 mod आता है इन mods के बारे में हम लोग detail में बात करेंगे और सारे mods को हम लोग समझेंगे अलग अलग tutorial में सबसे पहला mod जो है वो basically computer mod है जिसको टीपने के बाद simple screen आ जाता है और सारे simple calculation mathematics के इसी mod में होते हैं तो सबसे पहला mod हम लोग आज इसी के बारे में बात करेंगे और सारे simple calculation के बारे में समझेंगे यह आपका navigation button है navigation button है अब जैसे हमने लिखा two, three, five कुछ भी लिखा हमने अब इससे navigate करते हैं इदर से उदर जाते हैं जो भी जलबुत था आपका इदर से उदर जाने लगा तो navigate करते हैं हमने बटा में कुछ लिख दिया तो ऊपर भी कुछ लिखा हुआ है तो ऊपर से नीचे जाने के लिए नीचे से उपर जाने के लिए navigation button का इस्तमाल करते हैं ठीक है उसके बाद आता है हमारा क्या alpha और shift यह बहुत important button है जिसके बारे में जानना हम लोग को जरूरी है शिफ्ट का काम क्या होता है शिफ्ट के साथ आप कोई भी button दबाएंगे तो उस button का second work होता है यानि जैसे देखो यह जो तुम्हारा button है इदे को root का है है यह root का button है square root लेकिन इसके नीचे लिखा हुआ है यहाँ पे cube root तो जब shift के साथ इस button को दबाओगे तो यहाँ cube root का काम करेगा और जब इस button को आप simple दबाओगे तो यह square root का काम करेगा यानि shift basically second button की तरह काम करता है यानि कोई भी button का जो second work है वो second work करने के लिए हम लोग क्या करते है shift को click करते हैं तब वो काम करता है आगे बढ़ते है shift के बाद एक alpha है तो alpha भी shift के तरह ही काम करता है लेकि देखिए जैसे यहां है आपको यहां है a b c d d आपको sign साइन इन वर्स है और d है तो जब आप shift के साथ समझ्द लो कि जब आप शिफ्ट के साथ इस button को दबाओगे तो sign इन वर्स आएगा और जब आफ इस button को बीना shift के दबाओगे तो sign आएगा लेकिन जब आप इस button को shift और alpha के साथ दबाओगे, तब ये लिखा जाएगा D, तो ये जो basically third button जो होता है, एक button का जो तीसरा काम होता है, उसको use करने के लिए alpha का इस्तेमाल करते है, basically, ठीक है, समझ में आगई बात, अब हम लोग नीचे की तरफ जाते हैं, नीचे की तरफ बहुत सारे buttons हैं, ये तुम बटा वाला button है, बटा वाला button है मतलब क्या है कि इससे fraction आएगा, fraction देखिए, पांच बटा अगर दो लिखना है, तो पांच बटा दो हम इसी fractions button से लिखते हैं, सबसे पहले हमने fraction button को दबाया, फिर उसके बाद cursor से उपर नीचे चले गए, अब अगर हमको लिखना है whole number में तो इसी shift के साथ हम इसी button को दबाएंगे, shift के साथ दबाया, तो ये दूसरा वाला काम करना start किया है, अब इसमें आपको लिखना है, 5, 5, whole number, 8, 9, कुछ भी लिख दिया हमने, इसी तरह से आप इसको आप देखिए, अगर आपको trigonometric value निकालनी है, जैसे sign 60 degree की value निकालनी ह ये, cost, अगर आपको निकालना है, कुछ cost 90 degree कुछ भी, आप यहां से equal to sign दबाएंगे, उस cost की value आजाएगी, अगर आपको निकालना है, आप यहां से कोई भी value निकाल सकते है, अगर मालो 10 का आपको निकालना है, 589, 586, कुछ भी, equal to sign दबाएंगे, 10 की value आजाएगी, तो क कोई भी आल्व निकालने के लिए simple sine cos tan यहांooky बटन दिया हुआ है इस पर क्लिक करेंगे और उस sin tan cos की value आ जाएगे इसी तरह से अगर आपको sign inverse cross inverse निकालना जाएजा है shift के साथ fatal sine inverse दबाएंगे shift के साथ sign दबाएंगे तो sign inverse yakini second button काम करेंगा sign inverse हो गया अब sin inverse में मालो हमको निकालना है 0.0256 की value निकालना है equal to का sign दबाएंगे आ जाएगी sin inverse 0.0256 की value तो इस तरह से sin cost को हम लोग solve करते हैं अब बात करते हैं square और cube कैसे निकालते हैं और square root और cube root कैसे निकालते हैं अब जैसे मालो आपको 5 का square निकालना है तो 5 और यह button क्लिक कर दिए square आगया 5 का 25 तो इस तरह से 5 का square डारेक्ट निकाल सकते हैं अब अगर मालो आपको cube निकालना है ठीक तो आप लिखेंगे यहाँ पे 9 अब 9 के साथ इसका cube करना है हमको यहाँ से shift के साथ यह square वाला ही बटन दबाएंगे क्यूंकि shift के साथ square में देखो उपर cube लिखा हुआ है तो जब shift के साथ square वाला बटन दबाएंगे तो cube आएगा यानि आपको 9 का cube आ गया 7 to 9 समझ में आ गया cube और square कैसे निकालते है अब देखते है is square root और cube root अब माझनों को square root निकालना तो हम सबसे पहले लिखेंगे यह वाला बटन को यह स्क्वार रूट का बटन है ठीक स्क्वार रूट का बटन दबाया अब यहां से हमको निकालना है कितना तो 25 का स्क्वार रूट यहां से निकाला पांच आ गया अब किसी कभी स्क्वार रूट निकाल सकते हो जैसे मालो कि हमको निकालना है स्क्वार 3 root 11 ठीक है इसको point में भी convert कर सकते हो sd पे click करोगे तो point में आ जाएगा फिर sd पे click करोगे तो यह root के form में आ जाएगा यह sd convert कर देता है point में basically point में convert करने का काम करता है अब अगर मालो हमको cube root निकालना है तो हम shift के साथ इसी button को यह square root होला जब बटने इसी को shift के साथ जब दबाएंगे तो यह cube root का काम करेगा अब जैसे मालो हमको cube root निकालना है किसी भी number को लेते हैं 729 का cube root कितना आ गया 9 आ गया तो इस तरह से हमने उसका cube root निकाल दिया ठीक है तो यह हो गया square root और cube root और square और cube लेकिन अगर हमको निकालना है power 5, power 10, power 9 तब क्या करेंगे तो power अगर हमको ज़्यादा power निकालना है तो हम यह button दबाएंगे देखो सबसे पहले अगर मालो हमको 8 का power 5 निकालना है तो 8 का power यहां से जब यह button दबाईएगा square के बगल वाला तो आ जाएगा power में एक box और वहाँ blink करने लएगा जलभूत करने लएगा आप वहाँ पर जो चाहिए जैसे 8 का power 5 निकालना है तो 5 लिख दीजे equal to का sign दबाईए देखिया गया है तो इस तरह से आप निकाल सकते हैं ठीक है अब अगर मालो कि हमको यहां पर निकालना है cube root में कुछ भी यानि cube root में नहीं अब root में हमको पावर निकालना है तो हम क्या करेंगे shift के साथ यही यही x का जो box वाला है इस button को दबाएंगे तो देखो दो जगा blink यहां जो blink कर रहा है ऊपर में यहां आपको लिख दिया 5 ठीक है अगर हमको 5 का निकालना है आपको root निकालना है जिसमें power root का जो power है वो 5 है यानि 1 by 5 है अब यहां पर हमने लिख दिया कुछ भी 856 इसकी value आजाएगी ठीक है 3.85 आपकी value आगई तो इस तरह से हम लोग इसको find out कर सकते हैं चाहे power कुछ भी हो कुछ भी power रहेगा हम आपको find out कर सकते हैं चाहे वो root में हो या फिर x का power में हो आप यहां से find out कर सकते हैं तो यह था आज का हमारा tutorial Kelsey King का first tutorial जिसमें हमने introduction देखा Kelsey का यानि scientific calculator का जिसको प्यार से हम Kelsey बोलते हैं तो आज का video I think आपको समझ में आ गया हो यह बहुत beginners के लिए है जो एकदम beginning है जो Kelsey अभी हाथ में उठाए हैं उन लोग के लिए है next video में जो हम लोग मिलेंगे तो इसके details में देख इसमें हम लोग matrices भी पढ़ेंगे determinant solve करना यह पढ़ेंगे inverse निकालना यह पढ़ेंगे linear equation solve करना यह पढ़ेंगे और बहुत सारी चीजे में इसमें ऐसी बताऊंगा जो आप भी नहीं जानते हो तो सबसे पहले मेरे channel को subscribe करो और हर एक दिन बीच alternate करके Kelsey King की tutorial videos आती रहेंगी आज यह पहला tutorial था हम लोग मिलते हैं next tutorial में तब तक के लिए goodbye thank you so much for watching channel को subscribe कर लो और like